Hello students, welcome back to my channel be learning. तो स्टूडेंट्स, आपका लास्ट वीडियो में क्लास 11 का जो चैप्टर चल रहा था सजीव जगत living word, एक है आपका चैप्टर सजीव जगत की विविधता diversity in living world class 11 biology का, और ये आपका न्यू चैप्टर स्टार्ट किया था मैंने living word सजीव जगत, ठीक है। तो आप अगर लास्ट वीडियो देखेंगे तो लास्ट वीडियो में मैंने एक लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट किया था जो था कि सजीवों के विभिन्न लक्षणों का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन आपका इस चैप्टर में लॉन्ग में आता है। अगर ये लॉन्ग में नहीं आता तो इसके अंदर जितनी भी हेडिंग्स आ रही हैं वो आपसे शॉर्ट नोट में पूछ सकते हैं 3 नंबर में। तो ये क्वेश्चन आपको पूरा लॉन्ग में ही याद करना होता है। लास्ट वीडियो में जो सजीवों के विभिन्न लक्षण हैं वो फॉलोइंग होते हैं: वृद्धि, जनन, उपापचय, संवेदनशीलता, कोश के संगठन, आकृति, पोषण, श्वसन, गमन एंड उत्सर्जन, ठीक है। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको वृद्धि, ग्रोथ, जनन, रिप्रोडक्शन, उपापचय, मेटाबॉलिज्म कंप्लीट करा दी थी। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और सभी वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। तो अब आ, इस वीडियो में हम आगे की हेडिंग्स कवर करेंगे। तो ये पूरा एक लॉन्ग क्वेश्चन है। अगर मैं ये एक ही वीडियो में आपको पढ़ा देती तो आपको कुछ भी समझ नहीं आता क्योंकि पूरे 10 हेडिंग्स हैं, ठीक है। तो ये वीडियो मैंने 3 पार्ट्स में डिवाइड कर दी है। जैसे फर्स्ट पार्ट में मैंने 3 हेडिंग कराई हैं, इस पार्ट में मैं 4 हेडिंग कराऊंगी, फिर ओनली 2 बचेंगी, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो ये जो क्वेश्चन है आपका पूरा लॉन्ग में आता है। बाई चांस ये लॉन्ग में नहीं आता तो इसके बीच की जो हेडिंग्स हैं, जैसे आपका इस तरह से आ सकता है ये क्वेश्चन कि सजीवों के विभिन्न लक्षणों का वर्णन करो, वो आपको कोई से भी 3 लक्षण दे दे कि कोशिका संगठन की पर टिप्पणी करो, आकृति और पोषण पे करो, ठीक है। तो ये आपको पूरा याद करना ही ज़रूरी है। ओके, तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में जो हम 4 हेडिंग कवर कर रहे हैं वो है संवेदनशीलता, ठीक है, कोश के संगठन, आकृति एवं आकार एंड श्वसन, ठीक है। अगर आप ये सोच रहे हो कि जो ये हेडिंग है लाइक श्वसन है या फिर आकृति है, ये सब इतनी छोटी छोटी क्यों लिखाई गई हैं, क्योंकि ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। अगर यही हेडिंग्स में बहुत बड़ी बड़ी करा देती तो आपका लॉन्ग क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता, ठीक है। तो अगर आपका ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तो आपको सब हेडिंग्स में डेफिनेशन जैसे 3 पहले करा दी हैं, आप लिंक चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और 4 आज और फिर 2 बचेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो जैसे हमारा respiration है या फिर शेप है, cellular organism है, तो ये चैप्टर जैसे respiration आपका एक चैप्टर भी है क्लास 11 में जो हम आगे कवर करेंगे, लेकिन ये लॉन्ग क्वेश्चन में ओनली डेफिनेशन पूछी गई है तो इतना ही काफ़ी है क्योंकि इसमें 10 हेडिंग है। अगर बाई चांस ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तो 10 हेडिंग काफ़ी है और उसमें इतना लिखना बहुत है। तो स्टार्ट करते हैं, बहुत देर हो गई है। तो संवेदनशीलता, फर्स्ट हेडिंग है संवेदनशीलता। सभी जीव अपने चारों तरफ के वातावरण में होने वाले परिवर्तन को अनुभव करते हैं। मतलब जितने भी जीव हैं वो अपने, जैसे हम ही हैं, जब हम धूप में निकलते हैं हमें गर्मी लगती है तो हमें फील होता है कि गर्मी लग रही है। विंटर्स आती हैं, कोहरा होता है तो हमें लगता है कि हाँ ठंड लग रही है।
तो इसी तरह जो जीव है ना, वो अपने चारों ओर का जैसा एटमॉस्फेयर होता है उसको परिवर्तनों को अनुभव करते हैं और उनके प्रति प्रतिक्रिया शो करते हैं। प्रतिक्रिया मतलब उनके प्रति प्रतिक्रिया शो करते हैं। जैसे गर्मी है तो उसके प्रति अलग प्रतिक्रिया, विंटर्स हैं तो उसके प्रति अलग प्रतिक्रिया शो करते हैं। कौन? सभी जीव। एग्जाम्पल, विंटर्स में पक्षियों द्वारा अपने पंखों को फुला लेना, फुला लेते हैं और सर्दी से बच जाते हैं। आपने देखा होगा पिजन जो होते हैं या जो भी पक्षी, वो क्या करते हैं जब विंटर्स आती हैं तो जो अपने उनके फैदर्स होते हैं, पंख होते हैं, उनको फुला लेते हैं, जिससे क्या हो जाए, उन्हें ठंड ना लगे। और क्या प्रेजेंट होती है उनके फैदर्स में? Oil glands, oil glands present होती हैं, जिससे उनको ठंड नहीं लगती। तो जो sensitivity है उसमें यही बताया गया है कि मतलब हम जीव जो हैं वो सभी वातावरण में होने वाले परिवर्तनों को फील करते हैं और उसके प्रति प्रतिक्रिया शो करते हैं। जैसे पक्षी, उन्हें ठंड लगती है, जैसे विंटर्स होते हैं तो पिजन अपने फैदर्स को या पंखों को क्या कर लेते हैं, फुला लेते हैं तो और सर्दियों से बच जाते हैं। तो संवेदनशीलता, जो चीज़ हम फील कर रहे हैं उसके प्रति प्रतिक्रिया शो कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे बाई चांस हमारा हाथ जल जाता है, गलती से हमने किसी गरम गरम चीज़ पे हाथ रख दिया तो हमारा हाथ एकदम हम उससे हटा लेंगे, तो वो क्या है, हमारे फील हुआ कि हमारा हाथ जल गया और तभी हमने उसके प्रति प्रतिक्रिया शो करी और अपना हाथ हटा लिया। तो ये पूरी क्रिया है, लेकिन यहाँ जीवों के लिए बताई गई है। एग्जाम्पल आपको हमेशा लिख के आना है, जैसे मैंने बता दिया पक्षियों का। नेक्स्ट हेडिंग है आपकी कोशिकीय संगठन, cellular organism. सभी जीवों का शरीर छोटी छोटी सेल से मिलकर बना है। हमारी पूरी बॉडी क्या है, सेल्स से मिलकर बनी होती है। ये सेल्स जीवों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक, संरचना संरचनात्मक मतलब स्ट्रक्चरल एंड क्रियात्मक मतलब फंक्शनल इकाई होती हैं। ये सेल्स अनेक रासायनिक पदार्थों से मिलकर बनी होती हैं। ठीक है, जो ये सेल्स हैं अनेक हैं रासायनिक पदार्थों से मिलकर बनी होती हैं। कुछ जीव एक कोशिकीय तथा कुछ बहुकोशिकीय होते हैं। कुछ होते हैं एक कोशिकीय यूनिसेलुलर, जिनमें एक कोशिका होती है, बहुकोशीय मल्टीसेलुलर, जिनमें बहुत सारी कोशिकाएं प्रेजेंट होती हैं। ये अनेक प्रकार के सेल से मिलकर टिश्यू का निर्माण करते हैं और ये अनेक प्रकार के टिश्यू मिलकर अंग या जिसे बोलते हैं ऑर्गन का बनाते हैं तथा समान वर्क करने वाले विभिन्न अंग मिलकर अंग तंत्र ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं और इस प्रकार एक नए जीव की उत्पत्ति या निर्माण होता है। ठीक है, तो cellular organism में क्या है कि जो सभी जीव हैं उनकी बॉडी छोटी छोटी सेल से मिलकर बनी हुई है और ये सेल्स अनेक रासायनिक पदार्थ मतलब केमिकल सब्सटेंसेस से मिलकर बनी हुई हैं। जो सेल है वो एक कोश के मतलब यूनिसेलुलर भी हो सकती है, बहुकोश के मल्टीसेलुलर भी हो सकती है। तो देखो आपको इसमें ये बताया गया है एक सेल का ग्रुप, ग्रुप ऑफ सेल मिलकर बनाता है टिश्यू, टिश्यू मिलकर आपस में बनाते हैं ऑर्गन, हिंदी में जिसे बोलते हैं अंग। और जो सेम वर्क करने वाले, बिल्कुल सेम कार्य करने वाले ऑर्गन्स हैं वो एक साथ मिलकर बना रहे हैं ऑर्गन सिस्टम। जैसे मैं यहाँ छोटे से लिख दूँ, जैसे सेल है, सेल का ग्रुप मिलके बना रहा है टिश्यू, और टिश्यू का ग्रुप मिलकर बना रहा है ऑर्गन, और ऑर्गन जो सेम वर्क करने वाले ऑर्गन्स हैं वो मिलकर बना रहे हैं ऑर्गन सिस्टम। ठीक है, तो सेल्स का ग्रुप वो टिश्यू बना रहा है, टिश्यू आपस में मिलकर ऑर्गन और जितने भी सेम वर्क करने वाले ऑर्गन्स हैं वो मिलकर बना रहे हैं ऑर्गन सिस्टम। ये पूरी डेफिनेशन को cellular organism की एक मैंने रिएक्शन में शो कर दिया है, जिससे आपको अपने दिमाग में याद रहे। आप चाहें तो एग्जाम में बना कर आ सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ये आपके याद करने के लिए है। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग है आकृति एवं आकार, शेप एंड साइज। जीवों का प्रमुख लक्षण आकार की है। मतलब जीवों का प्रमुख लक्षण क्या है? आकार की है। प्रत्येक जीव का एक निश्चित आकार एवं आकृति होती है। मतलब प्रत्येक जीव, अगर छोटी सी चींटी है या बड़ा सा एलिफेंट है तो उनकी क्या होती है, एक निश्चित डेफिनेट शेप होती है, साइज होता है। ठीक है, तो इसके विपरीत जो निर्जीव निर्जीवों मीन्स जो नॉन लिविंग है उनका आकार व आकृति अनिश्चित होती है, उनका कोई आकार निश्चित नहीं होता। जैसे चेयर है, टेबल है, ये सब निर्जीव चीज़ें हैं, तो क्या इनका कोई साइज पर्टिकुलर होता है? बड़ी भी बना सकते हैं हम वुड से, छोटी भी बना सकते हैं चेयर। तो जो निर्जीव हैं उनका कोई पर्टिकुलर साइज शेप नहीं होती है। यहाँ बात हो रही है सजीवों के लक्षण की, तो सजीवों का क्या होता है, निश्चित आकार एवं आकृति होती है। नेक्स्ट हेडिंग आती है आपकी श्वसन, respiration. नेक्स्ट हेडिंग है श्वसन, respiration. तो जीवों को विभिन्न कार्य करने हेतु ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जितने भी हम कार्य करते हैं उसके लिए हमें एनर्जी की होती है ज़रूरत। अगर एनर्जी नहीं है तो हम काम ही नहीं कर पाएंगे। तो जीवों को विभिन्न कार्य करने हेतु ऊर्जा की आवश्यकता होती है जो कार्बोहाइड्रेट एंड फैट के ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीकरण से प्राप्त होती है। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछे कि हमारी बॉडी में जो हमें एनर्जी प्राप्त हो रही है वो कैसे हो रही है, तो जो हमारा फूड है, ठीक है, उसका ऑक्सीडेशन होता है जिससे एनर्जी प्रोड्यूस होती है, वही एनर्जी से हम क्या करते हैं, वर्क करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट एंड फैट के ऑक्सीडेशन से प्राप्त होती है एंड इस क्रिया में ऊर्जा मुक्त हो रही है। जैसे मैंने बताया कि कार्बोहाइड्रेट या जो भी हम फूड ले रहे हैं, फैट, कार्बोहाइड्रेट्स, इन सब का ऑक्सीडेशन होता है, उससे ऊर्जा प्रोड्यूस होती है जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करती है। ऊर्जा मुक्त होती है। जीव जिस क्रिया में ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं ऑक्सीकारक कहलाते हैं, और तथा जो जीव ऑक्सीजन का यूज़ नहीं करते अनऑक्सीकारी कहलाते हैं। ये आपका ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव में भी आता है कि वह जीव जो ऑक्सीजन क्रिया करते हैं, ऑक्सीजन को यूज़ कर रहे हैं, ऑक्सीकारी हम कहलाएंगे ऑक्सीकारी, और जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो ऑक्सीजन से कोई कोई यूज़ नहीं कर रही तो वो अनऑक्सीकारी कहलाते हैं। तो ये हो गई आपकी चारों हेडिंग कंप्लीट: संवेदनशीलता, कोश के संगठन, आकृति एवं आकार, श्वसन। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने वृद्धि, जनन, उपापचय कंप्लीट कर लिया था, मतलब ग्रोथ, रिप्रोडक्शन एंड मेटाबॉलिज्म। आज हमने संवेदनशीलता, कोश के संगठन, आकृति, आकार, श्वसन कंप्लीट कर लिया। अब हमारी दो हेडिंग बची हैं, एक गमन और एक उत्सर्जन। ये हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। मैं आपको एक बार और एक्सप्लेन कर देती हूँ। संवेदनशीलता क्या होती है कि संवेदनशीलता का मतलब है कि जो चीज़ हमें फील हो रही है हम उसके प्रति प्रतिक्रिया शो कर रहे हैं। तो जैसे विंटर्स में हमें ठंड लगती है या गर्मी ज़्यादा धूप में निकलो तो गर्मी लगती है, तो फील होता है कि हाँ हमें गर्मी लग रही है, तो वो होती है हमारी संवेदनशीलता। नेक्स्ट है कोश के संगठन की सेल्स है, बहुत सारे हमारी बॉडी सेल्स की बनी है, उसमें टिश्यूज़ प्रेजेंट हैं, टिश्यू का ग्रुप मिलके ऑर्गन बना रहा है। फिर जो सेम वर्क वाले ऑर्गन है वो आपका ऑर्गन सिस्टम बना रहे हैं। फिर आकृति और शेप एंड साइज़ था कि सभी जीवों की डेफिनेट होती है, बल्कि जो निर्जीव है उनकी डेफिनेट नहीं होती है। लास्ट था respiration कि जो हमारा हमारी बॉडी को वर्क करने के लिए क्या होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जो हमें फूड के ऑक्सीडेशन या फिर कार्बोहाइड्रेट फैट के ऑक्सीडेशन से प्राप्त होती है। ठीक है, ये हो गया आपका कंप्लीट चारों हेडिंग। नेक्स्ट वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे गमन एवं उत्सर्जन। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.